नमस्कार दोस्तों मेरा नम है आसीश और आप देख रहे है टेक टेली तो आज मैं इस वीडियो पर आपको यह बताऊंगा कि यह डॉमीन होता क्या है हम सबी लोगोंने टॉमीन का यह चोना है लेकिन हम जब कभी वेबसेट बनने के लिए लिए जाते है तब हम मैं मे compounding ख्यर्ट मुधाय ख्यतने। हैं लेकिन हम क्रचित है क्या है दोमीन इसा कीया है डॉमीन का हमारा वेबसेट पर ये करिटा किया है डॉमीन तो हम सब कुछ इस वीडियो पर जानेंगे डॉमीन के ऊपर तो आप इस वीडियो को आखरी तक देखते रही है और वीडियो को शुरू करने से पहले बोलना साथ हूँ अगर आपने मेरा सेनल को सस्क्रेब ने किया कि एक वेबसेट का एड्रेस उसके मतलब अगर किसी भी वेबसेट पर जाना है तो आपको उस वेबसेट का एड्रेस आपको पहले जानना होगा तभी आप उस वेबसेट पर जा पाएंगे वह ही डॉमीन होता है फर एक्जम्बल मैं आपको सिंप्ली बदाता हूँ www. ये पीसे हम जो कुछ भी लिखते हैं उसे डॉमीन बोलते हैं फर एक्जम्बल www.google.com ये होगा Google.com डॉमीन ये www.gmail.com ये gmail.com होगे आपका डॉमीन तो वह होता है वेबसेट का एड्रेस जिस कारेंचे आप उस वेबसेट को विजित कर सेकते हैं आप जैसे कि माले आप कोई भी वेबसेट ब्राउजर पे जाके www.gmail.com लिखेंगे तभी आप gmail.com पे विजित कर पाएंगे आपने उस वेबसेट का एड्रेस आपने ब्राउजर पे लिखा है, search engine browser पे तो इसी कारणचे आप उस वेबसेट को विजित कर सेकते हैं इसी कारणचे हम जब कभी हम वेबसेट बनाते हैं तब हमें डॉमीन खरेदना होता है जिस करद से अगर कोई भी Tut Casa Вас आपक्के वेबसेट की विजिट करना साथ है, तो उस वीजिटरस अपका वेबसेट की पदना और ही पड़ेगा। तब ही वह आपके वेबसेट विजिट करपाएंगे। मैं तो इसी को मैं आपको practical एकजमपल पर ताना से गाए तोप प्लोट खुरितना चाहते हैं, कि आप एक प्लोट खुरितना साहा है, तो क्या हो गाओ दिण दूजाना साहथ है, मह О self inquiry प्लोट गाना साहा, आप आपको प्लॉट के आपको एड्रेस ही मालूम नहीं है। तब वो आपके वेबसेट पे आप आपाईंगे इसलिए हम वेबसेट बना इन एक टाम हमें एक डॉमीन घ्रेटके हैं जिसक्त विजिटर्स हमारे विजिट कर पाई है ठीक्याँ और अभी मैं आपको थोड़ा साथ टेक्निकल और दीप नॉलिज बता सेकते हैं आप देड़ा हूं आपको डॉमीन आपका बहुत तड़ागा होता है एक होता है CCTLD और एक होता है GTLD यह जो CCTLD होता है उसका मलत बहुत क्या कांट्री को टॉप लेवल डॉमीन इसके अंदर आपको आता है .in, .au, .us यह बहुत तड़ागा स्पेसिफिक कांट्री का खुद का जो डॉमीन होता है हम उसे CCTLD डॉमीन के अंदर हम लाता है ठीक है? यह CCTLD डॉमीन जो होता है वह स्पेसिफिक के लिए उसी कांट्री के लिए बना होता है उसे कांट्री का डॉमीन होग उसे यूज़ कर सकते है आसकल क्या होता है कि बहुत श्रीक अट्री का भी उस चज़ के लिए इसका डॉमीन के लिए के देता है जाज कि मान लिए .au यह specifically Australia के लोगों के लिए बना हुआ है। लेकिन अगर Australia के लिए government साथ है कि वो domain कोई दुसरे country भी उसकर सेगे तो आसकल बहुत च्रहे country उसकर में उसकर बना है। लेकिन इंडिया के लोगों के लिए बना है। इंडिया के लोगों के लिए बना है। उसे हम country को टॉप लेवेल डॉमिन केते हैं। जो स्पेसिफिक कांट्री के लिए बनते हैं। दूसरा होगे GTLD GTLD का मतलब यह हो गया कि आपका generic top-level domain generic top-level domain के लिए यह थाकि .com.org.info.edu.gov यह सब generic top-level domain है। कोई भी लोग कहीं भी डुनिया में बैठ हैं। कोई भी यूज़ कर सकते हैं। generic top-level domain में जो .com होता है। वह स्पेसिफिक के लिए हम commercial purpose के लिए यूज़ करते हैं जो .edu होता है वह हम education purpose के लिए जनर्य रिए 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 गया तो यह सब generic top-level domain होता है। मैंने आपका इसे छुदा चादीब झालेज के लिए मैंने आपको बता दिया है domain के types तीक है । अभी अप domain के ख्रेडिंग हे कहां से आपको आपने एक वेबसेट तो बना ले आपको डॉमीन आपको मिलेगा कहां खरेदेंगे कैसे कौन साथ सबसे अच्छा अच्छा कंपेश जहां पर आप सस्थे में डॉमीन खरेद चेकते हैं उसके आपको क्या करना होगी है आपको गूगूल पर जाके टॉप 10 डॉमीन रेजिसेशन कंपेश आपको सार्च करना है तब आपको बहुत सा कंपेश मिलेगा उसमें से एक दो का नाम मैं बता देता हूँ जहां पर आपको अच्छा डॉमीन मिलेगा जेनुइन तो वह होगे आपका गोडैडी नेमचीप ब्लू होस्ट होस्ट क्रेटर यह सब पर आपको अच्छा और डॉमीन मिलेगा और एफ़रेबुल प्राइस पे ठीक है तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्रेब कीजिए और लाइक कीजिए कुछ भी कॉमेंट है या कुछ भी डाउत है डॉमीन के ओपर आप उस आप डेस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिग दीजिए तो मैं आपको उसका रिप्लाइ दूँगा और प्लीज मेरे वीडियो को स्चेर कीजिए और आखरी मेरे सब्सक्रेब तो प्लीज कीजिए ही तैंक यू ब्री मच्छ पर वाचिंग मैं वीडियो थैंक